नमस्कार दोस्तों, मैं मुकुंद राउत, आपका स्वागत है laundry knowledge and chemicals में। दोस्तों, ये जो कपड़े ऐसे होते हैं कि इसको हम वाइट कपड़ों के लॉट में नहीं डाल सकते। आ, इसका लाइनिंग प्रिंटिंग जो है वो उड़ जाता है इसलिए। मगर इनके ऊपर जो पान गुटके के दाग होते हैं वो निकालना पड़ते हैं तो इसके लिए हम प्लायर स्टेन रिमूवर यूज़ करते हैं। कपड़ा गीला किया और इसी तरह से हम प्लायर स्टेन रिमूवर डाल रहे हैं, क्योंकि ये हाथ लगने से इसका स्टिकर क्या हो जाता है कि चला जाता है। ठीक इसी तरह से हमने क्या कर दिया, प्लायर स्टेन रिमूवर है जो आ, कपड़ा गीला करके जहाँ जहाँ स्टेन है वहाँ वहाँ पे डाल देना है। पहले चेक कर लेना है एक कोने पे जो लाइनिंग प्रिंटिंग डॉट जो होते हैं तो प्लायर स्टेन रिमूवर से आ, वो ख़राब तो नहीं होते, ये चेक करना है एक मिनट के लिए। और एक मिनट के बाद में आ, फिर क्या करना है, इसी तरह से जो स्टेन है वहाँ पे डाल देना है। और फिर ये सिर्फ एक मिनट में पूरे दाग निकल जाते हैं और लाइनिंग भी ख़राब नहीं होती। जो कि इस कपड़े को अगर हम वाइट कपड़ों के लॉट में डाल देते हैं तो ये जो लाइनिंग प्रिंटिंग डिजाइन है वो ख़राब हो जाती है। तो इसी तरह से इसके ऊपर जो पान गुटके के दाग है, जो कलर हल्दी इसी तरह के दाग है, तो ये इजी निकल जाते हैं प्लायर स्टेन रिमूवर से। प्रोसीजर क्या है, कपड़ा गीला करो, एक कोने पे चेक करो और जहाँ जहाँ दाग है वहाँ वहाँ पे लगा दो। आप देख रहे हैं कि एक मिनट के अंदर ये पूरे दाग निकल रहे हैं। ये इस तरह से हम अभी दूसरा कपड़ा ले लेंगे और उसको भी यही प्रोसीजर है कि पहले चेक कर लेना है, कलर को कोई कलर को कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होता है एक मिनट के लिए, और कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है तो जो ये पान गुटके के दाग है इसके ऊपर फ्लायर स्टेन रिमूवर लगा दीजिए। पहले हमने कपड़ा चेक करके लिया है, पहले हमने कपड़ा गीला करके लिया है और बस एक मिनट के अंदर ही ये दाग निकल जाते हैं और कपड़े को भी कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, मगर पहले चेक करना ज़रूरी है। और जहाँ जहाँ लगा है वहाँ वहाँ पे फ्लायर स्टेन रिमूवर लगा देना है। तो बस एक मिनट के अंदर ये दाग निकल जाते हैं, इसको घिसते बैठने की तक ज़रूरत नहीं है। तो दो शर्ट के निकाल दिए दोस्तों। तो अभी ये तीसरा शर्ट है, ये देख सकते हैं पान गुटके के कितने हार्ड दाग है, मगर बस एक मिनट है, एक मिनट लगेगा इसको निकालने में। इसको हम अगर वाइट कपड़ों में डालते हैं तो इसकी पूरी शाइनिंग चले जाती है और कपड़ा भी ख़राब हो जाता है। तो इसलिए इसको हम सेपरेट वॉश करते हैं, जो कि सफ़ेद सफ़ेद कपड़े हैं मगर जो डॉट है, प्रिंट है, लाइनिंग है, कॉलर को कोई अलग कपड़ा लगा है, इसी तरह के कपड़े का हम सेपरेट वॉश करते हैं। उसमें हम डायमंड पाउडर और डायमंड लिक्विड और टीनोपॉल ये तीनों में ही वॉश करते हैं। बहुत अच्छी तरह से वॉश हो जाता है। और ये दाग निकालने की बारी आती है तो चेक करके फ्लायर स्टेन रिमूवर से देख लीजिए कितने अच्छी तरह से और मिनटों सेकंडों में ही दाग निकल जाते हैं।
देख सकते हैं, इसके दाग पूरे निकल गए हैं एक मिनट के अंदर। बस फ्लायर स्टेन रिमूवर डाल दीजिए और वेट कीजिए एक मिनट, आधा मिनट का बस, और दाग चले जाते हैं। प्रोसीजर सेम है, कपड़ा गीला करो, एक कोने पे चेक करो, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है कपड़े को, कलर को, डॉट प्रिंट को। तो फिर ये क्या करो कि आप जहाँ जहाँ स्टेन है वहाँ वहाँ पे फ्लायर स्टेन रिमूवर ड्रॉप करो सिर्फ, और ऑटोमेटिकली दाग निकल जाते हैं। अगर कोई दाग जिद्दी है, नहीं निकलता है तो उसके ऊपर दोबारा ड्रॉप करो, बस इतना ही। ये पान गुटके के दाग है, ये बहुत इजी निकल जाते हैं। आप देख सकते हैं कितने इजी निकल रहे हैं। अगर कोई डार्क दाग है तो फिर वो उड़ने में थोड़ा टाइम लेता है, तो उसको कुछ टेंशन नहीं, उसके ऊपर डबल डाल देंगे, डार्क दाग भी एक मिनट के अंदर ही निकल जाते हैं। और इसको इसी तरह से दाग निकल गए तो कब तक भी छोड़ के नहीं देना है। इसके हमने पूरे अगर दाग निकाल लिए एक मिनट के अंदर दाग ओके हो गए तो लगेज इसको पानी में डिप करते हैं और जनरल तरीके से वॉश करते हैं, या फिर अगर वॉश करके निकाले हैं तो खंगालनी करते हैं। इसको रखते नहीं, अपना काम हो गया लगेज पानी में इसको डिप करो। हमने वॉश करके लिया है और फिर दाग निकाल रहे हैं तो फिर क्या करो, आ, इसको पानी में खंगालो, और अगर इसको हमने पहले दाग निकाल रहे हैं तो फिर उसको वॉशिंग के लिए डाल दो, वैसे ही छोड़ना नहीं है। आप देख सकते हैं कि जो पहले वाला शर्ट है इसके पूरे दाग निकल गए हैं। अगर जहाँ पे अगर एक आधा दाग बच जाता है तो उसे डबल चेक करके डाल दो, वो भी निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। और कस्टमर को एक्स्ट्रा चार्ज लगा दो दोस्तों, क्योंकि हमने एक्स्ट्रा मेहनत एक्स्ट्रा दिमाग लगाना है तो एक्स्ट्रा चार्ज भी बनता है। और एक्स्ट्रा चार्ज कम से कम सौ रुपये के आगे एक कपड़े का सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये चार्ज लगा सकते हैं। और कस्टमर को आप गारंटी दे सकते हैं कि आपका दाग निकल जाएगा। कस्टमर कितना पान गुटखा खा के दाग आ, कपड़ों पे गिराता है वो उसका प्रॉब्लम है, हम कुछ नहीं बोल सकते। हम सिर्फ इतना बोलेंगे कि देखो भाई आपके जो दाग है पूरे निकल जाएंगे 99% टू 100% और आपको इतना चार्ज लगेगा। दाग निकल गए तो पैसे दे दो, इतनी फुल गारंटी दे देने की। और एक कपड़े का सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये लगा देने का। ठीक इसी तरह से ये, ये पान गुटखा, चाय, कॉफ़ी, कलर, हल्दी, मेहंदी, इसी तरह के दाग निकाल सकते हैं। ये प्रिंटेड शर्ट है, इसके ऊपर भी जो गुटके के दाग है वो भी आधे मिनट में चले जाएंगे। एक मिनट आधा मिनट बस हो गया।
तो इसी तरह से इसके भी हमने दाग निकाल लिए हैं। हम चेक करते हैं कि हमने जो स्टेन थे उसके ऊपर लगा दिया, कहीं स्टेन बच तो नहीं गया है। अगर कहाँ पे हमें स्टेन दिखता है जिसके ऊपर हमें जो फ्लायर स्टेन रिमूवर डालना रह गया है, उसके ऊपर भी डबल डाल देते हैं तो वो भी निकल जाता है। तो ये वीडियो आपके लिए सहायता होंगी क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास आ, मैंने ये केमिकल भेजे हैं तो मैं यूज़ करके बताता हूँ तो उनको भी आसानी हो जाती है किस तरह से यूज़ करना है कौन कौन से दाग निकलते हैं तो उनको भी फ़ायदा होता है ये प्रैक्टिकल देख के। तो दोस्तों इसी तरह से पूरे दाग निकल गए हैं। सभी कपड़े के एक बार लगा दिया, फिर चेक कर दिया, कहीं दाग तो नहीं रह गए और ये कंप्लीट हो गए हैं। अभी दोस्तों ये जो है प्रिंटेड शर्ट है, ये ये लाइनिंग थोड़ी कच्ची है, इसको थोड़ी सावधानी से करेंगे। एक कोने पे हमने लगा दिया, वहाँ कोने पे दाग भी था, दाग पे भी लगा दिया। जो ब्लू पट्टी है, तीनों पट्टी को लगा दिया हमने, कहीं साइड इफेक्ट तो नहीं होता है। इसको थोड़ा सावधानी ज़्यादा रखेंगे क्योंकि ज़्यादा टाइमिंग नहीं देंगे इसको। देख लीजिए दाग निकल गया। इसको कम टाइमिंग देंगे, गीला करके लिया है हमने। तो देख सकते हैं जहाँ जहाँ दाग है हम वहाँ वहाँ ड्रॉप कर रहे हैं और ड्रॉप करने के बाद आधे मिनट के अंदर ही ये दाग निकल जा रहे हैं। जहाँ ज़रूरत होती है वहाँ डबल डाल देते हैं और उसके ऊपर लगेज पानी लगा देते हैं क्योंकि ये थोड़ा कच्चा कलर है ज़्यादा, तो इसको थोड़ा जल्दी में करेंगे। प्रिंट कच्ची है इसकी। ऐसे में तो क्या होता है कि जो प्रिंट लाइनिंग है वो उड़ने का डर रहता है, तो इसको थोड़ी ज़्यादा सावधानी करेंगे। देख लीजिए कि ये आधा मिनट के अंदर ही टच करते ही निकल जा रहा है। और हम देखते हैं कि जैसे ही ये निकल जाता है इसके ऊपर हम पानी डाल देते हैं ताकि कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए कलर पे। तो ये निकल गया है। फ्लायर स्टेन रिमूवर इसी तरह से काम करता है दोस्तों। अभी नया ज़्यादा डार्क दाग है, वहाँ पे टारगेट करेंगे। हमने फ्लायर स्टेन रिमूवर लगा दिया, देख सकते हैं।
आधा मिनट भी नहीं लगता दाग निकालने में और कुछ रबिंग ब्रशिंग करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। ये देख सकते हैं, ये दाग निकल गया है। जैसे ज़रूरत पड़ती है तो डबल डाल देते हैं। तो देख लीजिए, इसी तरह से ये दाग निकाल दिया है। फिर क्या करते हैं, उसके ऊपर लगेज पानी डाल देते हैं। अभी दूसरे दाग को टारगेट करते हैं। इसको थोड़े जल्दी में कर रहे हैं हम, क्योंकि इसकी जो लाइनिंग है बहुत कच्चे कलर की है। फ्लायर स्टैंड रिमूवर पहले चेक करना है कपड़े के कलर को, लाइनिंग प्रिंटिंग जो भी है उसको सपोर्ट करता है क्या, सपोर्ट करता है तो कपड़ा गीला करके चेक करना भी गीला करके ही एक कोने पे है। और फिर एक मिनट के अंदर उसको यूज़ करना है। अगर आप चेक करेंगे एक मिनट और दाग निकालने में लगाएंगे दो तीन मिनट, तो आपको ऐसा हो सकता है कि चेक किया तो कलर नहीं गया, मगर आ, फिर दाग निकाल रहे उसी टाइम में कलर गया। तो ये क्यों होता है? आपने चेक किया एक मिनट के लिए दाग निकालने में आप दो तीन मिनट लग जाते हैं तो फिर ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसको बहुत सावधानी से कर रहे हैं, आधे मिनट के अंदर ही इसके दाग निकाल के इसके ऊपर पानी डाल रहे हैं ताकि कलर को कोई साइड इफेक्ट ना हो। देख सकते हैं दाग भी निकल गया और जो लाइनिंग प्रिंटिंग है उसको भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों ये प्रैक्टिकल करके।